आज हम आज हम जिला दर्शन दौसा के बारे में पढ़ेंगे। दौसा जिला जो जयपुर संभाग के अंतर्गत आता है। इसके मतलब ये दौसा जिले का क्षेत्रफल चौंतीस बत्तीस वर्ग किलोमीटर है। दौसा का नगरीय क्षेत्रफल सैंतीस पॉइंट छियालीस वर्ग किलोमीटर है तथा ग्रामीण क्षेत्रफल तैंतीस पॉइंट चौरानवे पॉइंट तैंतीस चौरानवे पॉइंट चौवन वर्ग किलोमीटर है। दौसा जिले में विधानसभा क्षेत्रों की संख्या पाँच है जो निम्न है। दौसा, लालसोट, महुआ, बांदीकुई, सिकराय। दौसा में उपखंडों की संख्या पाँच है। दौसा में तहसीलों की संख्या छः है। दौसा में उप तहसीलों की संख्या एक है। दौसा में ग्राम पंचायतों की संख्या दो सौ छब्बीस है। सन दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार दौसा जिले की जनसंख्या के आंकड़े कुछ निम्न प्रकार है। दौसा जिले की कुल जनसंख्या सोलह लाख चौंतीस हज़ार चार सौ नौ थी दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, जिसमें पुरुष जनसंख्या थी आठ लाख सत्तावन हज़ार सात सौ सत्तासी, स्त्री थी सात लाख छिहत्तर हज़ार छः सौ बाईस। दस की वृद्धि दर मतलब एक दस वर्षों में कितनी वृद्धि हुई, तेईस पॉइंट पाँच प्रतिशत। दौसा का लिंग अनुपात है नौ सौ पाँच, दौसा का लिंग अनुपात दो सौ पाँच है। जनसंख्या घनत्व चार सौ छिहत्तर जो राजस्थान में दूसरे नंबर पर आता है। साक्षरता दर अड़सठ पॉइंट दो प्रतिशत, पुरुष साक्षरता दर तिरासी प्रतिशत, महिला साक्षरता दर है इक्यावन पॉइंट नौ प्रतिशत। दौसा जिले में कुल पशुधन दस लाख दो हज़ार आठ सौ बानवे है। दौसा जिले में कुल पशु घनत्व दो सौ बानवे है वर्ग किलोमीटर मतलब। दौसा का अब ऐतिहासिक विवरण पढ़ेंगे जिसमें दौसा जिला आता है। दौसा जिला ढूंढाड़ अचल की प्रथम राजधानी रहा है। दौसा जिला ढूंढाड़ अचल की प्रथम राजधानी रहा है। सन ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में धोले राय ने बड धोला राय ने बड़गुजरों को हराकर ढूंढाड़ में कछवाहा वंश की स्थापना की एवं दौसा को अपनी राजधानी बनाया। दौसा का नाम देवगिरी पहाड़ी के नाम पर पड़ा। दौसा जिले की सीमा किसी भी अन्य राज्य या देश से नहीं लगती। दौसा को दस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को जयपुर के चार तहसील तहसील दौसा, सिकराय, बसवा एवं लालसोट को, को अलग करके राज्य का उनतीसवां जिला बनाया था। कब बनाया था? दस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बानवे को सवाई माधोपुर की महुआ तहसील को भी दौसा में मिला दिया गया। दौसा जिला जयपुर संभाग के अंतर्गत आता है। प्रारंभ में राजस्थान का सबसे छोटा जिला दौसा था, जिसकी वर्ग वर्ग किलोमीटर लंबाई उनतीस पचास वर्ग किलोमीटर थी तथा धौलपुर दूसरे नंबर पर था। परंतु सवाई माधोपुर जिले से महुआ तहसील को दौसा में मिला दिया गया, जिससे दौसा का क्षेत्रफल चौंतीस बत्तीस वर्ग किलोमीटर हो गया और धौलपुर राज्य का सबसे छोटा जिला बन गया।
दौसा में बहने वाली प्रमुख नदियाँ। दौसा ज़िले में बहने वाली प्रमुख नदियाँ बाणगंगा, मोरेल तथा डोंड आदि नदियाँ बहती है। अभी इन नदियों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे, जैसे बाणगंगा। बाणगंगा को अर्जुन की गंगा भी कहते हैं। बाणगंगा बैराट की पहाड़ियों से निकलकर जयपुर, दौसा, भरतपुर में बहती हुई उत्तर प्रदेश के आगरा में फतेहाबाद के निकट यमुना में मिल जाती है। बाणगंगा कौन किसकी गंगा कहते हैं? बाणगंगा को अर्जुन की गंगा कहते हैं। ये जयपुर की बैराट की पहाड़ियों से निकलती है। मोरेल बाँध, मोरेल नदी, यह नदी जयपुर ज़िले की बस्सी तहसील के चैनपुर गांव की पहाड़ियों से निकलकर जयपुर तथा दौसा से दक्षिण पूर्व दिशा में बहकर बनास नदी में मिल जाती है। मोरेल नदी पर दौसा ज़िले में मोरेल बाँध लाल सोट में बनाया गया है। दौसा ज़िले की प्रमुख बाँध है जैसे कालोको बाँध, रेडियो बाँध, माधो सागर बाँध, झिलमिली बाँध, चिरमिरी तथा मोरेल बाँध दौसा ज़िले में स्थित है। दौसा ज़िले के ऐतिहासिक एवं दर्शनीय स्थल है मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर। मेहंदीपुर बालाजी, इस मंदिर में मूर्ति पर्वत का ही अंग है। यह हनुमान जी की बाल प्रतिमा है। यह मंदिर भूत प्रेत बुरी आत्माओं व जादू टोना के निदान हेतु प्रसिद्ध है। इस प्रतिमा के बाईं ओर सदैव एक जलधारा बहती है। यह मंदिर एन एच ग्यारह पर स्थित है। एन एच ग्यारह पर देलाड़ी गांव स्थित है, जो राजस्थान का पहला ऐसा गांव है जिसमें एक भी केस नहीं है। आभानेरी, यहाँ की चांद बावड़ी तीनों और कलात्मक सीढ़ियाँ प्रसिद्ध है। यहाँ पर हर्षद माता का मंदिर है। हर्षद माता का मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार exam में आ गए। हर्षद माता का मंदिर आभानेरी में स्थित है। यहाँ के मंदिरों का निर्माण प्रतिहारों द्वारा आठवीं नौवीं शताब्दी में किया गया। दौसा का किला, इस निर्माण इसका निर्माण बड़गुजरों ने देवगिरी पहाड़ी पर सूप की आकृति में करवाया था। इस दुर्ग में हाथी पोल तथा मोरी दरवाजा नाम के दो दरवाजे। किले के अंदर भीतर वाले परकोटों के प्रांगण में रामचंद्र जी, दुर्गा माता, जैन मंदिर तथा एक मस्जिद स्थित है। दौसा के किले में राजा जी का कुआं, चार मंजिल की बावड़ी प्रसिद्ध है। इस दुर्ग का प्राचीन महल चौदह राजाओं के साल से प्रसिद्ध है। महाराणा सांगा का चबूतरा, घायल राणा सांगा खानवा के युद्ध के बाद बसवा ले जाया गया। बसवा में ही उनकी मृत्यु होने का वर्णन मिलता है। राणा सांगा का चबूतरा छतरी बसवा के समीप धूपतलाई में। आलूदा, आलूदा एक मतलब दौसा ज़िले का एक छोटा सा कस्बा है। यहाँ आलूदा को बुबनिया कुंड ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। यहाँ बनी कुंड पुराने समय में आने जाने के उपयोग में लाई जाने वाली बुबनिया बहेली के आकार में निर्मित है। दौसा ज़िले के कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य आलूदा के बारे में। ऐसा माना जाता है कि प्रथम स्वतंत्रता दिवस पर जिस झंडे को लाल किले का प्रचार पर फहराया गया वह दौसा ज़िले के आलूदा गाँव खादी से ही बना हुआ है। हालांकि इसका कोई प्रमाण नहीं है। बंजारों की छतरी, अंजारों की छतरी इंपॉर्टेंट है, ये लाल सोट में है। यह छतरी छह खंभों स्तंभों पर बनी है जो पुरातात्विक दृष्टि से अलग पहचान रखती है। ब्रजकुंवरी ब्रजकुंवरी राज सिंह की पत्नी है, इसे ब्रजदासी के नाम से जाना जाता है। यह लवाण की राजकुमारी थी। ब्रजदासी भागवत ब्रजकुमारी द्वारा रचित श्रीमद् भागवत का ब्रजभाषा में अनुवाद है। नईकानाथ तीर्थ स्थल लवाण में स्थित है। जाजीरामपुरा, यहाँ जाजीराम जाजेश्वर महादेव का मंदिर है। यहाँ एक ही स्थान पर एक ही जलहरी में एक सौ इक्कीस महादेव शिवलिंग है। जाजीरामपुरा में एक सौ इक्कीस महादेव के शिवलिंग है। दौसा के समीप गेटलाव में संत दादू के शिष्य सुंदरदास जी के स्मारक है। सुंदरदास जी दादू पंथ सुंदरदास जी दादू पंथ सुंदरदास जी दादू पंथ की नागा शाखा नागा शाखा के प्रमुख संत थे। दादू पंथ में सर्वाधिक साहित्य की रचना सुंदरदास जी ने की थी। राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल का जन्म मंडावर गांव महुआ में हुआ। पीतल के बर्तनों के लिए बालाहेड़ी महुआ प्रसिद्ध है तथा लवाण गांव दरिया के लिए प्रसिद्ध है। भांडारेज की बावड़ी, भांडारेज भी एक दौसा का ही गांव है। भांडारेज में स्थित पांच मंजिला ऐतिहासिक बावड़ी जो स्थापत्य की दृष्टि से उत्कृष्ट है। यह कुंभावनी शासकों द्वारा निर्मित होने के कारण कुंभावनी बावड़ी कहलाती है। यहाँ बालाजी का मेला भी लगता है। बालाजी का मेला भांडारेज में लगता है। भांडारेज में लोहे के सामान, चमड़े की जूतियाँ, रंगाई छपाई का कार्य किया जाता है। भांडारेज कस्बा महाभारतकालीन भद्रावती नगर से संबंधित है। भांडारेज का पुराना नाम भद्रावती था। दौसा स्टेशन से लगभग चौबीस किलोमीटर दूर निमला गांव में लगभग दस लाख टन हेमेटाइट किस्म के लोहे अयस्क के भंडार मिले हैं। नीमला गांव दौसा से लगभग चौबीस किलोमीटर दूर है। बसुआ के मिट्टी के बसुआ की मिट्टी के कलात्मक बर्तनों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। लालसोट एला ख्याल के लिए प्रसिद्ध है। ब्रह्माणी माता की किंवदंती के है कि लोग ब्रह्माणी माता के दर्शन व भक्ति विशेष रूप से राजनीतिक पद व मंत्री पद पाने के लिए करते हैं। यह मंदिर मंडावरी गांव लालसोट दौसा में स्थित है। बीजासनी माता का मेला यह यह स्थान जिले के लालसोट तहसील में खोरा गांव में स्थित है। यहाँ चैत्र सुदी पूर्णिमा के अवसर पर चार दिवसीय मेला लगता है। गणगौर मेला लालसोट तहसील में चैत्र सुदी तीज पर तीन दिवसीय मेला लगता है, जिसमें तीज की सवारी निकल जाती है। पंच महादेव यहाँ स्थित पंच महादेव मंदिर जिसमें नीलकंठ, बे बेजड़नाथ, गुप्तेश्वर, सहजनाथ एवं सोमनाथ में सभी समुदाय के धर्मपरायण लोग नियमित रूप से दर्शन करने आते हैं। मैं आपको इनसे इससे संबंधित कुछ फोटो दिखाता हूँ जिससे आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। मेहंदीपुर का बालाजी दौसा में स्थित है, जो मेहंदीपुर बालाजी मंदिर यहाँ होता है। मेहंदीपुर बालाजी में भूत प्रेतों का इलाज होता है। ये जैसे आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा, एक औरत है, उसके हाथ में कुछ चिंगारे से उठ रहे हैं। इसका इलाज मेहंदीपुर बालाजी में किया जाता है। ये मोरेल बांध लाल सोट में स्थित है, जो एक गांव मोरेल गांव में है।
काफ़ी अच्छा बाँध। ये राजस्थान की काफ़ी परीक्षा में पूछा जाने वाला क्वेश्चन आभानेरी बावड़ी है। ये दौसा ज़िले के बांदीकुई तहसील के आभानेरी गांव में पड़ती है। ये दौसा का किला है जो काफ़ी अच्छा है। ये महाराणा सांगा का चबूतरा है बसवा में। ये लाल सोट में बंजारों की छतरी है, ये बहुत सारी है, काफ़ी अच्छी है। राजस्थान के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल जी है। ये राजस्थान सरकार के पहले निर्वाचित मुख्य जो दौसा के महुआ तहसील से बिलोंग करते थे।